Hi friend, welcome back to my channel और मैं हूँ Sakhi garden. तो आज मैं आपको कौन सा पौधा बताऊँगी और कौन से पौधे के बारे में बताऊँगी, इसके क्या बेनिफिट होते हैं वो भी बताऊँगी और किस दिशा में लगाना है वो भी बताऊँगी और क्यों लगाना है वो भी बताऊँगी और इस पौधे के, इस plant के क्या क्या बेनिफिट हैं तो वो मैं आज आपको बताने वाली हूँ। तो आइए मेरे साथ। तो ठीक है फ्रेंड, अगर आपको Sakhi garden की गार्डनिंग पसंद आती है तो Sakhi garden चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करें और मेरे साथ बने रहें। अगर न्यू फ्रेंड हैं, विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करते हुए जाएँ, जिससे कि मेरी जो भी वीडियो है वो आप तक आसानी से पहुँच जाए। तो फ्रेंड ये देखिए, ये कौन सा plant है वो मैं इसके बारे में आपको बताऊंगी। इसे अपने घर में क्यों लगाना है, क्यों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो आज इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। और इसका रखरखाव क्या है, इसमें क्या-क्या डालना चाहिए, इसकी केयर कैसे करना चाहिए, ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो ठीक है फ्रेंड, देखिए आइए मेरे साथ। तो ये है plant, इसका नाम है क्रोसला ओवाटा। शायद आपने देखा होगा, जितने गार्डनर हमारे फ्रेंड हैं उनके पास तो होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा लक्की होता है, बहुत ही लक्की होता है plant. और इसे, इस plant को हर किसी को अपने घर में लगाना चाहिए। इसकी कोई केयर नहीं है, एकदम लो मेंटेनेंस, कोई खर्चा नहीं, कुछ भी नहीं, और आराम से चलने वाला है। इसमें कोई केयर की कोई ज़रूरत नहीं है। कहाँ लगाना है मैं इसको बताऊंगी। तो ये देखिए इसकी पत्तियां कितनी मोटी हैं, गद्देदार, क्योंकि इन पत्तियों के अंदर में पानी होता है। ये plant पानी को स्टोर करके रखता है, इसलिए इसमें पानी की रिक्वायरमेंट बहुत कम होती है। अब जैसे गर्मियां हैं तो गर्मियों में तो इसको पानी देना ही देना है। कब देना है? करीब वन वीक में, है ना, वन वीक में दे दें या एक हफ्ते में। जैसे हमारा एक ही plant है तो इसमें ओनली सिर्फ एक गिलास आधा लीटर पानी देना है एक बार दस दिन के अंदर में। उसके बाद फिर आप इसमें पानी बिल्कुल नहीं देंगे। और इस तरीके से आप ये ऐसे गुड़ाई जरूर कर दिया करें, इस तरीके से। गुड़ाई करने के बाद अगर आपको इस plant में चमक लानी है या कोई फंगल अटैक ना हो इसमें, तो इसमें बस ये है कि जैसे ये मैंने गुड़ाई कर दी है, गुड़ाई करने के बाद में अब ये है हमारे पास में हल्दी, ये है ना, तो इसको आप ऐसे हल्दी आप डाल सकते हैं इस तरीके से, ये, क्योंकि हल्दी भी बहुत शुभ होती है और plant भी हमारा बहुत शुभ है। और इससे क्या है, इसमें फंगल अटैक बिल्कुल नहीं होगा। इस तरीके से आप डाल सकते हैं।
और पानी तो मैंने बता ही दिया है आपको। आप एक हफ़्ते में या दस दिन में आप ओनली एक बार पानी डालेंगे, वो भी गर्मियों में। और अगर आपकी सर्दियाँ हैं, सर्दियों में आपने कैसे इस प्लांट को बचाना है तो सर्दियों में ओनली वन मंथ में सिर्फ़ एक बार पानी डालेंगे एक प्लांट पे। प्लांट के अकॉर्डिंग डालना है, जैसे हमारा ये प्लांट है तो इनमें सिर्फ़ बस आधा लीटर पानी जाएगा, ज़्यादा नहीं जाएगा। तो इस तरीके से आप हल्दी डाल सकते हैं। ये मैंने हल्दी डाल दी है। अब इसमें कोई भी फंगल अटैक नहीं होगा। और अगर आपने पत्तियों में चमक लानी है तो आप इसमें एप्सम सॉल्ट डाल सकते हैं, जिससे पत्तियों में शाइनिंग भी होगी और अच्छी ग्रीन भी होंगी। बाकी इसमें कोई फर्टिलाइज़र वगैरह की ज़रूरत नहीं होती, कोई रिक्वायरमेंट नहीं करता ये। बल्कि ये प्लांट ऐसा होता है जो आपको ओनली सिर्फ़ देने के लिए आता है, क्योंकि ये प्लांट कुबेर को बहुत ज़्यादा प्यारा है। कुबेर कौन है, ये तो आप सभी लोग जानते होंगे। कुबेर धन के देवता हैं। तो जिस घर में ये प्लांट होता है, उस घर में धन की तो कमी हो ही नहीं सकती है है ना? तो ज़्यादा इतना कॉस्टली भी नहीं है। ये हमारा जो है ना, ये दो सौ रुपये का है प्लांट। वैसे कहीं कहीं थोड़ा सस्ता मिल जाता है, बट हंड्रेड से ऊपर तो आना ही आना है है ना? तो आप इस प्लांट को ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं, या कहीं नर्सरी मिलता है तो आप नर्सरी से ले लें, और ये आसानी से लग जाता है। इसके, इसकी लिप्स है ना ये, इसकी लिप्स से भी ये तैयार आप कर सकते हैं, घर में रेडी कर सकते हैं। तो ये हमारा बहुत छोटा था, वन वीक करीब हमारा ये वन ईयर का है प्लांट ये। तो ये हमारा प्लांट आसानी से देखो चल रहा है, क्योंकि इसकी केयर, बस थोड़ा केयर माँगता है, और इसमें धूप की ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है। अगर आप धूप लगाना चाहते भी हैं तो आप करीब तीन चार दिन में एक घंटे के लिए धूप में रख दो। वैसे तो मैंने तो जब से वन ईयर हमारा हो गया है, मेरे तो अंदर घर में ही है, आउटडोर मैंने किया ही नहीं है, इंडोर ही रखा हुआ है ये। अच्छा, ये प्लांट जो होता है मनी प्लांट से भी ज़्यादा चमत्कारी होता है, और आपकी जो आपकी कमाई होती है ना, आर्थिक स्थिति में भी इतना जल्दी सुधार कर देता है ये। तो इस पौधे का नाम क्रॉसला, पूरा नाम इसका है क्रॉसला ओवाटा। एक्चुअली इसका छोटा जो होता है उसको जेड प्लांट कहते हैं, जो मिनी वाला होता है ना, वो इसी की वैरायटी का होता है, और ये थोड़ा बड़ी पत्तियों का होता है, तो इसको कहते हैं क्रॉसला ओवाटा। और ये कुबेर देवता को बहुत ज़्यादा प्रिय है, क्योंकि कुबेर का ही है ये प्लांट, इसलिए उन्हें बहुत ज़्यादा प्रिय है। तो ये है प्लांट बहुत ज़्यादा खास, आप इसे अपने घर में ज़रूर लाएं। घर में आप अपने ऑफिस में रख सकते हैं, आप कहीं पर भी जैसे लक्की बैम्बू प्लांट होता है, मैंने पीछे आपको वीडियो डाली थी एक, पीछे ही डाली है अभी हाँ लक्की बैम्बू के बारे में। तो उसमें मैंने सारी डिटेल आपको बताई हुई है। तो ये प्लांट क्या होते हैं, ये लक्की होते हैं घर में। वैसे तो प्लांट सभी लक्की होते हैं, कुछ ना कुछ कहते हैं, लेकिन ये ऐसे प्लांट जो होते हैं आप घर में आसानी से इनको चला सकते हैं और घर में रख सकते हैं। जैसे मैंने लक्की बैम्बू के बारे में बताया था, पाम प्लांट भी होता है, उसको भी आप अंदर घर में रख सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा, बहुत लक्की प्लांट होता है। जेड प्लांट वो भी बहुत लक्की होता है, स्नैक प्लांट वो भी लक्की होता है। तो ये प्लांट क्या होते हैं, घर की जितनी नेगेटिविटी है वो भी बाहर कर देते हैं। जैसे आप मेन गेट से आप घुस रहे हैं तो घुसने के साथ ही आप इसको दाहिने हाथ पे लगाएँ, है ना। तो ये बहुत ज़्यादा शुभ होता है। क्रोसला का पौधा घर में लगाएँ आप, और वास्तु के अनुसार भी बहुत अच्छा होता है। माँ लक्ष्मी का प्रतीक है, कुबेर का ही प्रतीक है, और माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा इस प्लांट पर हुई है बहुत ज़्यादा। तो इसे आप ज़रूर अपने घर में लगाएँ, ये बहुत अच्छा होता है। जैसे आपका जहाँ ऑफिस है, कंप्यूटर टेबल है, तो इस पौधे में कभी आप दोबारा पानी ना दें और दोबारा पानी की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, तो आप अपने ऑफिस में आराम से इसको लगा सकते हैं। ऑफिस में जिस तरीके से देखो मैंने ये अपना रखा हुआ है, इसका नीचे का भी ये है, ये देखिए पानी कभी डालते हैं तो ये नहीं निकलता है। इसी के साथ है ये प्लेट मैंने लगा रखी है, इसी गमले के साथ ही प्लेट आई थी, तो मैंने इसको आराम से लगा दिया है ये इस तरीके से। तो आप इसको घर में आराम से लगाएँ। और हालाँकि इसकी पत्तियों में बहुत पानी होता है, रसीली होती हैं और बहुत ही बढ़िया होती हैं, जो पानी की ज़रूरत पड़ने पर एकदम से ये पानी को स्टोर करके रखती हैं। तो अगर आप पानी देना भूल भी जाते हैं, कहीं चले भी जाते हैं, तो जल्दी से ये नहीं सूखता है, क्योंकि इसमें पानी पहले से स्टोर है। तो गर्मियों में तो बताया ही है कि आप थोड़ा सा वन वीक में डालें या आप दस दिन में डालें। तो ये बहुत ही अच्छा प्लांट होता है। मैं तो यही आप लोगों को बोलूँगी कि आप इसमें देर ना करते हुए इस प्लांट को अपने घर में ज़रूर लाएं। और ये मिट्टी में आसानी से देखो छोटे से गमले में चल रहा है, कितना प्यारा लग रहा है ना, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये प्लांट, है ना। अब मैं इसकी आपको दिशा और बताऊंगी और दिशा किस दिशा में आपको लगाना है इस प्लांट को, है ना। तो इस क्रोसला ओवाटा में जैसे सर्दियां होती हैं अप्रैल से सितंबर तक, तब पानी की बहुत कम ज़रूरत होती है। है ना? ज़रूरत होती है ना? नहीं ना? तो अप्रैल से लेकर सितंबर तक इसमें पानी कम दें, यानी चार दिन में दें, क्यों गर्मी है, इसलिए तो चार दिन में लगेगा। और जब सर्दियाँ आएँगी तो वन मंथ में लगेगा। और जब कम गर्मियाँ होंगी, जैसे कि मार्च का मंथ चल रहा है अभी, अप्रैल, मार्च, अप्रैल, मई, ये जो मंथ है, इनमें आप दस दिन में पानी डालेंगे और दोबारा फिर इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। और अपने घर के मुख्य द्वार पर, यानी जो मेन गेट होता है, मेन गेट पर इसे आप लगा दें, दाहिनी हाथ पे। तो बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। अगर आप वहाँ नहीं रख पा रहे हैं और आपके घर में कोई कैसी प्रॉब्लम है तो आप इसको अपने ऑफ़िस में लगाएँ, अपनी टेबल पर रख दें, ठीक है ना? और कहाँ लगाएँ मैं आपको अब वो भी बताती हूँ। तो ये कुबेर देवता को बहुत ज़्यादा प्रिय है। तो इसकी जो है ना, कुबेर की दिशा कहाँ है, ये तो आप सभी लोग जानते होंगे। तो पूर्व दिशा है। इस प्लांट को आप पूर्व दिशा में लगाएँ, है ना? या फिर आप इसको दक्षिण पूर्व में लगाएँ तो वहाँ पर भी अच्छा होता है। या फिर इसे उत्तर दिशा में लगाएँ। जैसे अगर कोई आपके यहाँ समस्या है, कोई कैसी प्रॉब्लम है या आपके यहाँ दोष है तो आप इसको उत्तर दिशा में आप लगा लें। तो बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है और वैसे भी देखने में बहुत ही प्यारा लगता है। जैसे आपका ऑफ़िस है तो ऑफ़िस में इसको दक्षिण पूर्व या पूर्व दिशा में लगाएँ। वहाँ रखने से क्या होता है या मेन गेट से जो भी आता है तो ये हर किसी की जैसे कहावत है कि पॉकेट में पैसे होते हैं उसको खींचता है। ऐसा हमारे बड़े लोग कहते हैं कि इसको मेन गेट पर लगा लो तो जो भी निकलेगा वहाँ से, जिसकी इस पर नज़र पड़ेगी, ये पैसे को चुम्बक की तरह खींचेगा। तो है ना कितना अच्छा पौधा। अब लोग ये सोचते होंगे कि अरे पौधा कैसे हमें पैसे दे सकता है, लोग बोलते हैं ना, लेकिन ऐसा होता है क्योंकि हर किसी का अलग अलग होता है ना रिक्वायरमेंट। अब ये है ही कुबेर का पौधा, तो कुबेर तो धन के प्रतीक हैं, तो इसलिए इस प्लांट को अपने घर में ज़रूर लगाएँ, ज़रूर जगह दें और अपने ऑफिस की टेबल पे आप लगा लें। बहुत बढ़िया है प्लांट ये, और इसमें कोई भी कैसी भी कोई भी कैसी प्रॉब्लम नहीं होती है। कोई खर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस एक बार आप ले आए, आसानी से आप लगा सकते हैं घर में। तो ठीक है फ्रेंड, आपको मैंने दिशा भी बताई और इसका रखरखाव भी बताया, कोई खर्चा नहीं है इसमें। और इसमें बस यही है कि पानी आप कभी ज़्यादा ना डालें। अगर आपने ज़्यादा पानी डाल दिया तो ये प्लांट ख़राब हो जाएगा, इसकी जड़ें गल जाएंगी, तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसमें देखो आप, और मिट्टी देखो, जब भी पानी डालें तो मिट्टी इस तरीके से होनी चाहिए, ये है ना एकदम वेल ड्रेन। पानी में यानी मिट्टी में पानी डालते ही पानी फटाफट निकल जाए। तो बस मिट्टी अच्छी बनानी है इसकी।
वेल डन मिट्टी होना चाहिए। अगर आपके पास मिट्टी कम है तो जैसे मकान बनता है ना, जब रोड़ी होती है तो वो आप नीचे रोड़ी डाल दें और ऊपर से मिट्टी आप डाल लें, मिट्टी थोड़ा सा बना के डालें, है ना। ये पौधा बहुत अच्छा है, मैंने तो हल्दी में डाल देती हूँ और हमारे पौधे में मुझे कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, पूरा साल हो गया है, कभी कहीं पर भी मेरे साथ प्रॉब्लम नहीं आई है। तो इस पौधे को आप मंगाएँ और आप घर को सजाएँ। घर की साग सज्जा के लिए भी बढ़िया है और लक्की भी है, किस्मत के लिए भी अच्छा होता है, बच्चों के लिए भी अच्छा है। तो ठीक है फ्रेंड, फिर मिलूँगी आपके साथ एक नई वीडियो के साथ। और आप आज ही जाएँ और क्रोसला ओवाटा को ले आएँ और घर में आपने लगाएँ, है ना। तो ठीक है फ्रेंड, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। फिर मिलूँगी आपके साथ एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए Sakhi garden को इजाज़त दें। Bye, take care dear.